तो स्टूडेंट्स, आज हम लोग करने जा रहे हैं the making of a global world. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ बात किया गया है कि कैसे पुरानी सोसाइटीज़ में एक Global World बनाने की तरफ स्टेप्स ली गई थी और क्या-क्या एग्जाम्पल्स हमें देखने को मिलते हैं कि उस समय की सोसाइटी भी ग्लोबलाइज्ड थी और वहाँ पर भी एक ग्लोबल लेवल पर इंटरेक्शन होता था कल्चर्स और, अ, ट्रेडिशंस के बीच में। तो यहाँ पर देखा गया है कि कॉरीज जिन्हें मालदीव्स में बनाया जाता था या फिर जहाँ मालदीव्स में इन्हें ज़्यादा पाया जाता था वहाँ से ये चाइना और ईस्ट अफ्रीका तक पहुँचे। सिल्क रूट जो कि क्रिश्चियन एरा के पहले से लेकर फिफ्टीन सेंचुरी जिसे बीसीई कहा जाता है, मतलब, अ, जो क्रिश्चियन एरा शुरू हुआ था ज़ीरो बीसीई से, उसके पहले से लेकर ये फिफ्टींथ सेंचुरी तक चला आ रहा था, इसे सिल्क रूट कहा जाता था। इसमें सिल्क पॉटरी चाइना से, टेक्सटाइल्स और स्पाइसेस इंडिया और साउथ ईस्ट एशिया से और गोल्ड और सिल्वर यूरोप से चलकर आता था और ये एक major source of cultural exchange हुआ करता था उस समय में। इसमें कई सारी कंट्रीज कवर होती थी यूरोप और एशिया की और उन सभी रीजन्स में एक, अ, कॉमन कल्चर बनकर उभरा इसी सिल्क रोड के जरिए। ये सिल्क रूट का एंड कैसे हुआ था, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि ऑटोमन एम्पायर ने उस समय के कॉन्स्टेंटिनोपल, जिसे आज इस्तानबुल कहा जाता है, उस पर कब्जा कर लिया था। उसके बाद वो लोग काफ़ी ज़्यादा टैक्स लेने लगे वहाँ के लोगों से, जिसके बाद, अ, कई सारे यूरोपियन ट्रैवलर्स ने इंडिया और चाइना के लिए सी रूट ढूंढना शुरू किया और धीरे-धीरे ऐसे ट्रैवलर्स इंडिया चाइना पहुँचने लगे। सबसे पहले वास्को डी गामा, जिसे हम लोग जानते हैं, वो इंडिया पहुँचा और उसने एक नया सी रूट इस्टेब्लिश किया, जिसके बाद धीरे-धीरे ये लैंड वाले सिल्क रूट का अंत हो गया। स्पेगेटी और नूडल्स, नूडल्स चाइना में पाए जाते थे, इन्हें ही वेस्ट में जाकर स्पेगेटी बुलाया गया। ऐसा माना जाता है कि अरब ट्रेडर्स ने फिफ्थ सेंचुरी के सिसिली, जो कि इटली में था, वहाँ पास्ता को लेकर गए थे। ये कॉन्सेप्ट ऐसा माना जाता है कि चाइना में ओरिजिनेट हुआ था, लेकिन इसे अरब ट्रेडर्स ने इसी सिल्क रूट के जरिए यूरोप के कंट्रीज तक पहुंचाया था और वहाँ इसे स्पेगेटी और पास्ता के नाम से जाना गया। अमेरिकाज में potato, soya, groundnut, maize, tomato, chilli और स्वीट पोटैटो पाए गए थे। अमेरिकाज काफ़ी सालों तक इस बाकी की दुनिया से आइसोलेटेड रहा था। क्रिस्टोफर कोलंबस जो कि इंडिया को ढूंढना चाहते थे, जैसा मैंने आपको बताया कि सी रूट ढूँढने का कोशिश कर रहे थे लोग उस समय, उसी में एक आदमी था क्रिस्टोफर कोलंबस, जो कि सोचा कि अगर हम लोग इंडिया को इस तरफ से नहीं जा पा रहे तो उल्टी तरफ से ट्राई करते हैं। वो उल्टी तरफ गया और उसे मिला एक पूरा कॉन्टिनेंट जिसे उसने अमेरिकाज का नाम दिया। और वहाँ पर बाकी यूरोपियन ट्रेडर्स जब पहुँचे तब उन्होंने पाया कि ये काफ़ी नई सोसाइटी है और यहाँ काफ़ी आइसोलेटेड लोग रहते हैं, और वहाँ से उन्होंने इन चीज़ों को लिया और फिर पूरी दुनिया में इन चीज़ों को फैलाया।
आयरिश पोटैटो फेमिन 1845 से 1849 तक आया था। इसमें हुआ क्या था कि आयरलैंड के लोग काफ़ी पुअर थे। उन्होंने पोटैटो, जो कि उस समय नया नया ढूंढा गया था, उस पर अपनी पूरी सोसाइटी को बिल्ड किया। वो लोग पोटैटो ही खाते थे, पोटैटो ही उगाते थे। पोटैटो उगाना काफ़ी आसान है, ये एक आसानी से उग जाने वाला क्रॉप है, इसे ज़्यादा इरिगेशन फर्टिलाइजेशन नहीं चाहिए, तो वो लोग पोटैटो पर ओवरली डिपेंडेंट हो गए थे। तो इसीलिए एक बार क्या हुआ कि पोटैटो में बीमारी लग गई, जिसके कारण पोटैटो की जो पूरी फसल थी वो बर्बाद हो गई। इसी से आयरलैंड के जो लोग थे वो लोग फेमीन के कारण, मतलब भूखमरी से मरने लगे थे, क्योंकि उन्हें खाने के लिए कुछ भी नहीं मिल पा रहा था। Silver, silver mines of Peru and Mexico. Peru और मेक्सिको साउथ अमेरिकन कंट्रीज हैं, मतलब सेंट्रल अमेरिकन और साउथ अमेरिकन कंट्रीज हैं। यहाँ पर स्पेनिश एम्पायर का राज हुआ करता था। उन्होंने यहाँ से काफ़ी सारा सिल्वर एक्सपोर्ट किया था यूरोप को, जिसके कारण यूरोप की इकोनॉमी रिच हो गई थी उस समय। मिड सिक्सटीन सेंचुरी स्पेनिश और पोर्टुगीज कॉन्क्वेस्ट ऑफ अमेरिका हुआ था। ये लोग जर्म्स ऑफ स्मॉल पॉक्स लेकर गए थे स्पेनिश लोग, और मैंने आपको बताया कि कैसे अमेरिकाज काफ़ी आइसोलेटेड रीजन था और इसीलिए उन्हें इस डिजीज़ के बारे में कुछ भी नहीं पता था। वो लोग इस डिजीज़ को लेकर रेजिस्टेंट नहीं थे, इसीलिए वहाँ पर कई सारे वहाँ के जो नेटिव लोग थे वो लोग मारे गए थे इन डिजीजेस के कारण। जॉन विंथॉप जो कि फर्स्ट गवर्नर थे मैसाचुसेट्स बे कॉलोनी के न्यू इंग्लैंड में, ये भी अमेरिकन एक कॉलोनी थी। अंटिल नाइनटीन सेंचुरी हुआ क्या था कि यूरोप में काफ़ी ज़्यादा पॉवर्टी था, क्राउडेड थे सिटीज़, डेडली डिजीजेस स्प्रेड होती रहती थी, रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट्स थे और डिसेंटर्स को परसिक्यूट कर दिया जाता था। यहाँ पर हुआ क्या था कि यूरोप में प्रोटेस्टेंट्स और कैथोलिक्स के बीच में एक डिवीजन आ गया था। इसके बारे में आपने थोड़ा बहुत पढ़ा है और आप लोग पढ़ेंगे भी प्रिंट कल्चर वाले चैप्टर में, कैसे एक प्रोटेस्टेंट मूवमेंट उभर कर आया था जो कि कहता था कि हम लोग को पुराने चर्च के आइडियाज़ में भरोसा नहीं है। वो लोग खुद से इंटरप्रेट करना चाहते थे बाइबल को और बाइबल के टीचिंग्स को वो लोग खुद ही समझना चाहते थे। ऐसे प्रोटेस्टेंट्स के ऊपर काफ़ी ज़्यादा अत्याचार करती थी वहाँ की मोनार्कीज और वहाँ जो डिसेंटर्स कहा जाता था, मतलब इन्हें विद्रोही करार दिया जाता था और इन्हें काफ़ी अत्याचार झेलना पड़ता था। इसीलिए ये लोग अमेरिका चले जाते थे, जहाँ पर जाकर ये लोग नई कॉलोनीज में बस जाते थे। ये पांचों रीजंस मेजर रीजंस हैं अमेरिकन कॉलोनीज की तरफ जाने का लोगों का। फिफ्टीन फिफ्थ सेंचुरी में चाइना ने अपने ओवरसीज कॉन्टैक्ट को रिस्ट्रिक्ट कर लिया और रिट्रीट कर लिया अपने आप को आइसोलेशन में। ये सेंटर ऑफ वर्ल्ड ट्रेड को यूरोप की तरफ शिफ्ट करने का एक मेजर कारण था। तो जैसा हमने देखा कि सिल्क रोड के थ्रू चाइनीज प्रोडक्ट्स जाते थे यूरोप की तरफ और यूरोप से गोल्ड और सिल्वर इंडिया और चाइना की तरफ आता था, लेकिन चाइना ने खुद को आइसोलेट कर लिया। वो एक आइसोलेशन आइसोलेशनिस्ट हर्मिट किंगडम बन गया था। मतलब वो लोग बंद करके रहना चाहते थे खुद को पूरी दुनिया से। जैसा हम लोग आजकल के भूटान या नॉर्थ कोरिया को देखते हैं, ये लोग वर्ल्ड पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व नहीं होना चाहते।
ऐसा ही किया था उस समय के चाइना ने, जिसके कारण ट्रेड का जो सेंटर था वो यूरोप की तरफ शिफ्ट होने लगा। नाइनटीन सेंचुरी में तीन तरह के फ्लो होते थे। फ्लो ऑफ ट्रेड जो कि गुड्स का फ्लो होता था, फ्लो ऑफ लेबर लोगों का लेबर के फॉर्म में फ्लो, शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स। लोग एक दूसरे के कंट्रीज में इन्वेस्टमेंट भी करते थे, एक दूसरे के रीजन्स में इन्वेस्टमेंट भी करते थे, ताकि उन्हें उन इन्वेस्टमेंट पर प्रॉफिट हो और वो लोग प्रॉफिट ड्रिवन इन्वेस्टमेंट में ही पैसा लगाते थे। कॉर्न लॉज, कॉर्न लॉज लाए गए थे ब्रिटेन में under pressure from the landed groups, government restricted import of corn. हुआ क्या था कि ब्रिटेन में कॉर्न इंपोर्ट होने के कारण वहाँ के जो अपने फार्मर्स थे उन्हें काफ़ी ज़्यादा लॉस झेलने को आ, मिला था, क्योंकि वो लोग जो कॉर्न उगाते थे उसका दाम ज़्यादा होता था इंपोर्टेड कॉर्न से, और इसीलिए उन्होंने ये कॉर्न लॉज इंप्लीमेंट करने के लिए गवर्नमेंट को फोर्स किया। गवर्नमेंट ने इन कॉर्न लॉज को इंप्लीमेंट कर दिया, लेकिन इसके कारण कॉर्न के प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए, इसीलिए अबॉलिश कर दिया गया था, क्योंकि इंडस्ट्रियलिस्ट और अर्बन ड्वेलर्स को हाई फूड प्राइसेस नहीं चाहिए थे। वो लोग ऐसा मानते थे कि कॉर्न भले इंपोर्ट करना पड़े, लेकिन अगर उन्हें कॉर्न सस्ते में मिल जाए तो वही बेहतर है। In Eastern Europe, Russia, America, Australia, lands were cleared and food production expanded to meet British demands. हुआ क्या था कि ब्रिटेन में इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हो गया था। इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के कारण इंडस्ट्रीज वहां पर काफ़ी ज़्यादा लेबर को एम्प्लॉयमेंट देने लगी थी। इसके कारण एग्रीकल्चर में जो लोग पहले एग्रीकल्चर करते थे उनकी नंबर कम होती गई थी। इसीलिए जो बाकी बाकी कंट्रीज थी वो लोग अपने एरिया में खाना उगाते थे और फिर उसे ब्रिटेन को एक्सपोर्ट कर देते थे, ताकि ब्रिटेन में जो पॉपुलेशन इंडस्ट्रीज में इन्वॉल्व है उसे खाना दिया जा सके। 50 million people emigrated from Europe to America and Australia. By 1890, global agriculture economy had taken shape. ऐसा एक एग्रीकल्चर इकोनॉमी बनना शुरू हो गया था 1890 तक। इसमें होता क्या था कि जो इंडस्ट्रियलाइज्ड नेशंस थे वो लोग अपने ज़्यादातर लेबर फोर्स को इंडस्ट्रीज में डाल देते थे, जबकि जो एग्रीकल्चरल नेशंस थे वो लोग अपने ज़्यादातर लेबर फोर्स को एग्रीकल्चर में डाल देते थे। इन एग्रीकल्चरल कंट्रीज से जो एक्स्ट्रा फूड उपजता था वो एक्सपोर्ट कर दिया जाता था इंडस्ट्रियल कंट्रीज को, और उन इंडस्ट्रियल कंट्रीज में जो इंडस्ट्रियल गुड्स बनते थे उन्हें एक्सपोर्ट किया जाता था ऐसे एग्रीकल्चरल कंट्रीज को। इस तरह से ग्लोबलाइज्ड इकोनॉमी फॉर्म होना शुरू हो गई थी। अगला बात आता है कैनाल कॉलोनीज का। ये areas irrigated by irrigated by new canals, semi desert waste lands को फर्टाइल लैंड में कन्वर्ट करने का। ये साउथ एशिया में कई जगहों पर देखने को मिला, जहां पर कई सारे कैनाल्स, रिवर्स डिग किए गए ताकि जो सेमी एरिड रीजन्स हैं वहां पर खेती को बढ़ावा दिया जा सके, और ऐसे ही कॉलोनीज को कैनाल कॉलोनीज कहा गया था।
1820 से 1914 में world trade multiply 25 to 40 times, 60% of this trade was of primary products. Oldest livestock market London में स्मिथ फील्ड का था। एटीन एटीन सेवेंटीज़ तक क्या होता था कि लाइव एनिमल्स को ट्रांसपोर्ट किया जाता था। इसमें क्या होता था कि एनिमल्स को लाइव कैप्चर किया जाता था, उन्हें शिप्स में भरा जाता था और फिर जिंदा एनिमल्स को ट्रांसपोर्ट किया जाता था ओवर द सीज। लेकिन इसमें कई सारी प्रॉब्लम्स थी, जैसे लाइव एनिमल्स को रखने के लिए काफ़ी जगह चाहिए होती थी, एनिमल्स मर जाते थे वोएज के बीच या फिर बीमार पड़ जाते थे, उनका वेट कम हो जाता था या फिर अनफिट हो जाते थे ईट करने के लिए। तो होता क्या था कि बीमारी, नॉर्मल लिविंग एनिमल्स को ट्रांसपोर्ट करना काफ़ी मुश्किल होता है सीज़ के अक्रॉस, क्योंकि ये जानवर जनरली लैंड पे रहने के लिए बने गए होते हैं, लेकिन इन्हें जब कन्फाइंड स्पेसेस में ठूंस कर ऐसे भेजा जाता था तो यहाँ इलनेस, एपिडेमिक्स फैलने के खतरे होते थे, जिसके कारण वो अनफिट हो जाते थे खाने के लिए। इसी कारण से मीट का जो दाम था यूरोप में वो काफ़ी ज़्यादा हुआ करता था। लेकिन रिफ्रिजरेटेड शिप्स के आने से स्लॉटर कर दिया जाता था अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड में, और फिर इन स्लॉटर्ड एनिमल्स के फ्रोजन मीट को ट्रांसपोर्ट किया जाता था। ये काफ़ी कम जगह भी लेता था, यहाँ पर डिजीजेस के दिक्कतें भी नहीं थी और इसके कारण जो अल्टीमेट कॉस्ट ऑफ मीट था वो कम होने लगा यूरोप में। Better living conditions promoted social peace within the country and support for imperialism abroad. इसी कारण से क्योंकि वहाँ इंटरनल सोसाइटी काफ़ी पीसफुल हो गई थी, तो वहाँ के लोगों ने बाहर इंपीरियलिज्म को सपोर्ट करना शुरू किया। इंपीरियलिज्म वो प्रोसेस है जिसमें एक स्ट्रॉन्ग कंट्री एक वीक कंट्री के ऊपर राज करती है, जैसा हमें देखने को मिला ब्रिटेन और इंडिया के केस में। 1885 में बर्लिन कॉन्फ्रेंस बुलाया गया था अफ्रीका के डिवीजन के लिए यूरोपियंस के द्वारा। इसमें एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि कोई भी अफ्रीकन लीडर इनवाइट नहीं किया गया था। ब्रिटेन और फ्रांस वास्ट एडिशन किए थे लेट नाइनटीन सेंचुरी में। बेल्जियम और जर्मनी न्यू कॉलोनियल पावर्स बनकर उभरे थे। यूएस लेट 1890s में स्पेनिश कॉलोनीज को टेक ओवर करके एक मेजर कॉलोनियल पावर बन गया था। ब्रिटेन और फ्रांस के पास अपने कॉलोनियल एम्पायर्स थे पहले भी, जैसा हमने पढ़ा है पहले के चैप्टर्स में कि ब्रिटेन के पास इंडिया था, फ्रांस के पास वियतनाम जैसे कॉलोनीज थे। इन्होंने अफ्रीका में काफ़ी सारे कॉलोनीज लिए थे और एक समय पर फ्रांस के पास अराउंड 30% ऑफ लैंड ऑफ अफ्रीका था और ब्रिटेन के पास भी लगभग इतना ही लैंड था अफ्रीका में। जर्मनी के बारे में हमने पढ़ा है कि कैसे जर्मनी यूनिफाई हुआ था और यूनिफिकेशन के बाद जर्मनी एक strong colonial power, new colonial power बनकर उभरा, जिसके एशिया में और अफ्रीका में कुछ कॉलोनीज हुआ करती थीं। यूएस ने भी स्पेन के, स्पेन उस समय तक कमज़ोर होना शुरू हो गया था और स्पेन के पुराने कॉलोनीज पर कब्जा करके यूएस ने भी एक छोटा अपना कॉलोनियल एम्पायर बना लिया था।
सर हेनरी मॉर्टन स्टैनले एक जर्नलिस्ट थे, उन्होंने कहा था, उन्हों उनको न्यूयॉर्क हेरल्ड ने लिविंगस्टन फाइंड करने के लिए भेजा था। रिंडरपेस्ट या फिर कैटल प्लेग, ये अराइव हुआ था अफ्रीका में 1880s में। इन्हें कैरी किया था cattle imported from British Asia to feed Italian soldiers invading Eritrea in East Africa. Italian soldiers Eritrea को इन्वेड कर रहे थे और उन्हें खाना खाने के लिए, उन्हें खिलाने के लिए इन कैटल को इंपोर्ट किया गया था, लेकिन इन कैटल के साथ एक डिजीज़ जिसे रिंडरपेस्ट कहा जाता है वो भी आ गया था। अफ्रीका में इस डिजीज़ के कारण काफ़ी तबाही मची थी, काफ़ी जल्दी ये फैला था और अफ्रीका की एक मेजर कैटल पॉपुलेशन को इसने मार दिया था। Indentured labourers from India, UP, Bihar, Central Asia and dry parts of Tamil Nadu से इन्हें ले जाया जाता था क्योंकि कॉटेज इंडस्ट्री डिक्लाइन होनी शुरू हो गई थी। इसके बारे में आपने पढ़ा है कि कैसे ब्रिटिश के आने से इंडिया की जो अपनी इंडस्ट्रीज थी, अपने जो एंटरप्रेन्योर्स थे, अपने आर्टिस्ट थे, उनकी इंडस्ट्रीज बंद होना शुरू हो गई थी और इसी कारण से वहाँ के कई लोग इंडेंजर्ड लेबरर्स बनकर जाने लगे थे बाहर की कॉलोनीज में। लैंड रेंट्स बढ़ गई थी, land were cleared for mines and plantations. इसके बारे में भी आपने पढ़ा है कि कैसे ब्रिटिश लोगों ने माइंस खोदना शुरू कर दी थी कुछ रीजन्स में, खासकर ट्राइबल रीजन्स, फॉरेस्टेड रीजन्स में, और प्लांटेशन लगानी शुरू कर दी थी बड़े-बड़े लैंड एरियाज में, जो कि आ, किसी लैंडेड ग्रुप को दे दिया जाता था और वहाँ प्लांटेशन जैसे टी, कॉफ़ी, रबर जैसी आ, या शुगर केन ऐसे प्लांटेशंस को लगा दिया जाता था और वहाँ के जो अपने लोगों थे उन्हें वहाँ से हटा दिया जाता था। उन लोगों के पास कोई चारा नहीं बचता था तो वो लोग ऐसे लेबरर्स बनकर चले जाते थे दूसरे कॉलोनीज में। Which led to they failed to pay their rents, became deeply indebted and forced to migrate. वो अपना रेंट्स नहीं दे पाते थे, उसके बाद वो लोग पैसा उधार लेते थे। पैसा उधार लेने के बाद वो उस पैसे को चुका नहीं पाते थे क्योंकि उनकी इनकम कम होती थी और धीरे-धीरे वो ऐसे डेट ट्रैप में घुसते चले जाते थे, जिसके बाद उन्हें पैक करके भेज दिया जाता था इंडेंजर्ड लेबर बनाकर। इनके डेस्टिनेशन कैरिबियन आइलैंड जैसे त्रिनिदाद, गुयाना और सुरिन, सुरीनाम, मॉरिशस, फिजी, सीलोन, मलाया, इन रीजन्स खासकर मॉरिशस, फिजी, सीलोन और मलाया में तमिल्स लोगों को इमिग्रेट किया गया था, या फिर असम के टी प्लांटेशंस में। इसमें मैं आपको पुराने रेफरेंसेस देना चाहूँगा। श्रीलंकन तमिल्स के बारे में आपने पढ़ा है पावर शेयरिंग वाले चैप्टर में। उन श्रीलंकन तमिल्स और इंडियन तमिल्स के बारे में आपने पढ़ा है। इंडियन तमिल्स जो थे वो यही लोग थे जिन्हें ऐसे इंडेंजर्ड लेबरर्स बनाकर भेजा गया था श्रीलंका। और असम के टी प्लांटेशंस के बारे में आपने पढ़ा है कि कैसे असम के टी प्लांटेशन के लोग अपने नेटिव विलेज से कांटेक्ट नहीं रख पाते थे। नेशनलिज्म इन इंडिया वाले चैप्टर में हमने पढ़ा है। तो इसीलिए उन्होंने कोशिश की थी कि वो लोग भागने का कोशिश करें नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के बाद, ताकि उनकी जो मेजर डिमांड्स थी वो यही थी कि वो लोग अपने घर के रीजन से कांटेक्ट बना कर रख सकें और वो उन्हें परमिशन हो अपने रीजन वापस जाने के लिए।
एंटरटेनमेंट के सोर्सेज इन लोगों के लिए जो कि माइग्रेट कर दिए गए थे दूसरे जगहों पर, होसे होसे इमाम हुसैन के नाम पर त्रिनिदाद में एनुअल मुहर्रम प्रोसेशन जो होता था उसे होसे कहा जाता था और ये एक एंटरटेनमेंट का सोर्स होता था लोगों के लिए। रास्ताफेरियनिज्म, इसे फेमस किया था बॉब मार्ले नाम के जमाइकन रेगे स्टार ने और ये प्रोटेस्ट रिलीजन था उस एरिया का। चटनी म्यूजिक त्रिनिदाद और गुयाना के रीजन में पाया गया था। इंडियंस जो कि फेमस हुए बाहर के रीजन से वो हैं वी एस नायपॉल, शिवनारायण चंद्रपॉल और राम नरेश सरवन। स्लेवरी को लास्टली अबॉलिश किया गया था 1921 में इंडिया से। शिकारीपुर श्रॉफ्स और नट्टूकोटई चेट्टियार्स ये बैंकर्स और ट्रेडर्स थे इंडिया से। अब आपका ध्यान इस बात पर लाने की कोशिश की गई है कि न सिर्फ ब्रिटिश या फिर बाकी यूरोपियन कॉलोनीज या पावर्स ऐसे ग्लोबलाइजेशन का फ़ायदा उठाए थे, बल्कि कुछ इंडियन कम्युनिटीज़ और कुछ इंडियन लोगों को भी इस ग्लोबलाइजेशन के प्रोसेस का फ़ायदा हुआ था। इन्हीं में थे शिकारीपुर श्रॉफ्स, नट्टूकोटई चेट्टियार्स, हैदराबादी सिंधी जो कि इस्टेब्लिश किए थे एक flourishing emporia busy world wide ports पर। ये लोग लोन्स देते थे वहाँ के ट्रेडर्स को, वहाँ के लोगों को या वहाँ के बिजनेसेस को, और फिर उस ट्रेडिंग, उस लोन से जो इंटरेस्ट आता था उससे ये लोग अपनी इनकम को बनाते थे। एक्सपोर्ट्स फ्रॉम इंडिया काफ़ी कम हो गया था 1800s में। About 30% of cotton textiles export किए जाते थे इंडिया से। 1815 तक ये 15% हो गया और 1870 में 3% से भी कम। इसके बारे में हम लोग एज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन वाले चैप्टर में पढ़ेंगे कि कैसे ब्रिटिश ने एक पॉलिसी इंट्रोड्यूस की थी, एक सिस्टमेटिक ढंग से इंडिया के अपने प्रोड्यूसर्स को सप्रेस किया गया था और कैसे इंडिया की जो गुड्स प्रोड्यूस की जाती थी उन्हें आ, उनके डिमांड को कम किया गया था ग्लोबल मार्केट में। रॉ मटेरियल्स 5% एक्सपोर्ट किए जाते थे 1812 में, जबकि ये बढ़कर 35% हो गया था। यहाँ पर दिखाया गया है कि कैसे इंडिया फिनिश्ड प्रोडक्ट्स के एक्सपोर्ट के बदले अब रॉ मटेरियल्स एक्सपोर्ट करने लगा था और फिनिश्ड प्रोडक्ट्स जो कि यूरोपियन कंट्रीज में बनते थे वो लाए जाने लगे थे इंडिया यहाँ पर बेचने के लिए। ट्रेड सरप्लस और इसका ऑपोजिट होता है trade deficit. Trade surplus Britain ने बना लिया था इंडिया के साथ। ट्रेड सरप्लस क्या होता है, मान लीजिए आपने मुझे सौ रुपये दिए और उसके बदले कोई सामान खरीदा, मैंने आपको थर्टी रुपीज़ दिए और उसके बदले आपका कोई सामान मैंने ले लिया, तो इसमें क्या हुआ कि सेवेंटी रुपीज़ का मेरे पास एक ट्रेड सरप्लस हो गया। मतलब आपने मेरे सामान के बदले मुझे सेवेंटी रुपीज़ एक्स्ट्रा दिए हैं। इस एक्स्ट्रा पैसे को ही ट्रेड सरप्लस कहा जाता है और ये ब्रिटेन के पास था इंडिया के मुकाबले। इस ट्रेड सरप्लस से home charges, private remittances, home और ब्रिटिश ऑफिशियल्स और ट्रेडर्स के लिए interest payments on India's external debts, pension to British officials, जो एक्स्ट्रा पैसा बचता था इस ट्रेड सरप्लस से, उससे ये सारे काम किए जाते थे।
फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुआ था 1914 में। ये फर्स्ट मॉडर्न इंडस्ट्रियल वॉर था। इसमें 9 मिलियन डेथ हुई थी, 20 मिलियन इंजर्ड हुए थे। इसके बाद यूएस एक मेजर पावर बनकर उभरा था वर्ल्ड में। यूएस एक इंटरनेशनल क्रेडिटर से एक इंटरनेशनल डेटर, एक इंटरनेशनल डेटर से एक इंटरनेशनल क्रेडिटर बन गया था। मतलब इस वॉर के पहले यूएस ने कई सारे लोन्स लिए हुए थे दुनिया से, लेकिन इस वॉर के बाद यूएस एक लोन देने वाला नेशन बन गया था। आपने पढ़ा है इसके बारे में कैसे जर्मनी के डेवलपमेंट के लिए यूएस ने कुछ लोन्स दिए थे, कैसे यूरोप के स्टेबलाइजेशन के लिए यूएस ने कुछ लोन्स दिए थे। तो इसी तरह के लोन्स यूएस देने लगा था पूरी दुनिया को इस वॉर के बाद। 1921 one of every five British workers were out of work. ये हुआ क्या था कि उस रीज, उस पीरियड में काफ़ी ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट फैलने लगा था, क्योंकि वॉर से जब लोग वापस आए थे तो प्रोडक्शन जो हो रहा था वो काफ़ी ज़्यादा हो रहा था, लेकिन जो उस प्रोडक्शन की डिमांड थी वो काफ़ी कम थी, जिसके कारण वर्कर्स को निकाल दिया जा रहा था जॉब से। हेनरी फोर्ड पायनियर थे मास प्रोडक्शन के। इन्होंने assembly line of Chicago slaughter house को अपने new car plant of Detroit में इंट्रोड्यूस किया। डेट्रॉइट एक मेजर कार प्रोड्यूसिंग रीजन है अभी भी पूरी दुनिया का। और इसके बारे में हमने कुछ ही दिन पहले मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज वाले चैप्टर में पढ़ा था कि डेट्रॉइट ऑफ इंडिया चेन्नई को कहा जाता है उसके ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज के कारण। तो हेनरी फोर्ड ने भी अपने डेट्रॉइट के फैक्ट्री में इंट्रोड्यूस किया था एक ऐसा सिस्टम जो कि मास प्रोडक्शन को लेकर एक काफ़ी न्यू स्टेप था। थ्री मिनट इंटरवल पर एक कार प्रोड्यूस कर देती थी ये फैक्ट्री। उस समय के स्टैंडर्ड्स के हिसाब से ये काफ़ी बेहतरीन स्पीड थी और इसीलिए फोर्ड ने काफ़ी ज़्यादा नंबर ऑफ कार्स प्रोड्यूस की थी एक कम समय में। टी मॉडल फोर्ड वर्ल्ड की फर्स्ट मास प्रोड्यूस्ड कार थी। फोर्ड ने डबल किया था वेजेस, लेकिन उन्होंने ट्रेड यूनियंस को बैन कर दिया था अपने प्लांट्स में। ट्रेड यूनियंस के बारे में आपने कम्युनिज्म वाले चैप्टर, रशियन रिवॉल्यूशन वाले चैप्टर में पढ़ा है कि ट्रेड यूनियंस ऐसे वर्कर्स बनाते हैं या फिर ट्रेडर्स बनाते हैं जो कि आ, उनके डिमांड्स को एक स्ट्रॉन्ग रूप से रखने में मदद करता है। तो हेनरी फोर्ड ने उनकी सैलरी तो बढ़ा दी, लेकिन ट्रेड यूनियंस पर बैन कर दिया। इससे क्या हुआ कि हेनरी फोर्ड ने सैलरी बढ़ाने के बदले उनसे चाहे जितना भी काम ले सकते थे और वो लोग इसका विरोध नहीं कर सकते थे क्योंकि ट्रेड यूनियंस बैंड थे। इसे हेनरी फोर्ड ने बाद में कहा था कि वो इनके बेस्ट डिसीजंस में से एक था, क्योंकि इसके बाद उनका प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था। कार प्रोडक्शन 2 मिलियन था 1919 में और 1929 आते आते ये 5 मिलियन से ज़्यादा हो गया था। Hire purchase weekly monthly instalments में, इसमें क्या होता था कि ये कॉन्सेप्ट अभी भी क्रेडिट देने में काम आता है कि लोगों लोगों को आ, कोई प्रोडक्ट दे दिया जाता है, लेकिन उसके बदले उन्हें वीकली या मंथली बेसिस पर इंस्टॉलमेंट्स देने होते हैं। इससे लेकिन एक बहुत ही बड़ा दिक्कत उभर कर आया जिसे द ग्रेट डिप्रेशन कहा जाता है। इसमें हुआ क्या कि लोगों ने इतने ज़्यादा लोन्स ले लिए थे कि उन्हें अब चुकाने में दिक्कत होने लगी। तो वो लोग लोन्स नहीं चुका पा रहे थे, इसीलिए बैंक्स के पास पैसा ही नहीं था उन लोगों को देने के लिए जिन्होंने बैंक में नॉर्मल डिपॉजिट्स की थी। आप मान लीजिए कि आपने इसके बारे में हमने इकोनॉमिक्स में पढ़ा है कि कैसे हम जो पैसा बैंक्स में डिपॉजिट करते हैं वो बैंक लोन देने के काम में लेती है और उन लोन से जो पैसा वापस आता है उसके बेसिस पर हमें अपने पैसे पे इंटरेस्ट मिलता है। यही प्रोसेस गड़बड़ा गया था उस समय के यूएस में और इसी से द ग्रेट डिप्रेशन उभर कर आया। लोगों ने इतना ज़्यादा लोन ले लिया था कि अब उनके पास चुकाने के लिए पैसे नहीं थे और इसीलिए बैंक्स के पास भी पैसा नहीं बचा था उन लोगों को देने के लिए जिन्होंने डिपॉजिट किया था बैंक में। एग्रीकल्चरल ओवर प्रोडक्शन और loan withdrawal from the US. Agricultural over production क्या हुआ था कि uh, आपने पढ़ा होगा कि उस समय जब वर्ल्ड वॉर वन चल रहा था तो यूएस के प्रेसिडेंट ने कहा था plant more wheat, wheat will win the war. इससे क्या हुआ कि लोगों ने काफ़ी ज़्यादा एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन बढ़ा दिया, लेकिन कुछ ही सालों में ये बैकफायर कर गया। वहाँ पर इतना ज़्यादा प्रोडक्शन होने लगा कि वहाँ पर डिमांड्स कम हो गए। इसके साथ ही प्रोडक्शन करने के लिए फर्टिलाइज़र या फिर पानी का बहुत ज़्यादा यूज़ किया गया था, जिसके कारण वहाँ पर जो लैंड था वो काफ़ी ज़्यादा डिग्रेड हो गया। अमेरिका एक वीट बॉल से बोल से एक डस्ट बोल में कन्वर्ट हो गया। वहाँ पर डस्ट स्टॉर्म्स आने लगे, वहाँ पर धूल उड़ने लगा, जिसे हम कहते हैं कि वहाँ की जो मिट्टी थी वो इतनी ज़्यादा इनफर्टाइल हो गई कि वहाँ पर डस्ट स्टॉर्म्स आने लगे और वहाँ के लोगों को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स देखने को मिली थी इस ग्रेट डिप्रेशन के दौरान। इस ग्रेट डिप्रेशन का इफेक्ट पूरी दुनिया में देखा गया और इसी पर जॉन मेनार्ड कीन्स ने लिखा था कि आ, बोला था कि इंडियन गोल्ड एक्सपोर्ट्स ने ही ग्लोबल इकोनॉमी को की रिकवरी जो हुई थी उसे प्रमोट किया था। इंडिया में काफ़ी ज़्यादा गोल्ड था उस समय क्योंकि ब्रिटिश एम्पायर के कंट्रोल में था इंडिया, और इस गोल्ड को एक्सपोर्ट किया गया वर्ल्ड मार्केट में, जिससे इस ग्लोबल इकोनॉमी को बचाया जा सका था उस समय। वर्ल्ड वॉर टू एक बार फिर वर्ल्ड वॉर हुआ था और इसमें 60 मिलियन लोग मरे थे, जो कि 3% था उस समय के वर्ल्ड पॉपुलेशन का। उसके बाद United Nations Monetary and Financial Conference हुआ जुलाई 1944 में। ये माउंट वॉशिंगटन होटल जो कि ब्रेटन वुड्स में था वहाँ पर बुलाया गया था और यहाँ पर ब्रेटन वुड्स ट्विंस को इस्टेब्लिश किया गया था। इनका नाम आपने इकोनॉमिक्स में देखा होगा और मुझे लगता है कि आपने पॉलिटिकल साइंस में भी क्लास नाइन्थ का जो पहला चैप्टर था वहाँ पर भी देखा था। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक का पूरा जो नाम है वो है International Bank for Reconstruction and Development. ये पोस्ट वॉर रिकंस्ट्रक्शन को फाइनेंस करने के लिए बनाया गया था। आपने सुना होगा कि कई कंट्रीज आज भी आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक से लोन्स लेती हैं अपने प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट करने के लिए।
Commenced financial operations in 1947 इसमें यूएस को एक वीटो राइट दिया गया था। वर्ल्ड वॉर टू के बाद यूएस एक मेजर पावर बनकर उभरा था और यूएस को इस इन, इन इंस्टीट्यूशंस में वीटो राइट दिया गया था और इसीलिए हमने पॉलिटिकल साइंस में पढ़ा था कि ये इंस्टीट्यूशंस डेमोक्रेटिक नहीं है। यहाँ पर फिक्स्ड एक्सचेंज रेट्स के बेसिस पर इन इंस्टीट्यूशंस को सेटअप किया गया था, जिसमें डॉलर के डॉलर को एंकर कर दिया गया था गोल्ड के प्राइस पर, जो कि 35 dollars per ounce of gold था। ग्रोथ पूरी दुनिया में ट्रेड में 8 परसेंट देखा गया था 1950 से 1970 के बीच और इनकम में भी 5 परसेंट का ग्रोथ हुआ था उस समय। From late 1950s Bretton Woods institution shifted their attention to developing nations और इंडिया ने भी काफ़ी सारा लोन लिया था इन इंस्टीट्यूशन से उस समय। ग्रुप ऑफ 77 जिसे जी सेवेंटी सेवन कहा जाता है, इन्होंने new international economic order NIEO establish करने का फैसला लिया था। ये real control over natural resources, more develop, developmental assistance, fair price of raw materials और better access for their manufactured goods चाहते थे। होता क्या था कि जब वर्ल्ड बैंक या आईएमएफ ऐसे लोन्स देते थे तो ये फेवर करते थे रिच कंट्रीज को, और जब डेवलपिंग नेशंस ऐसे लोन्स लेते थे तो इनमें काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिलती थी। इसीलिए जी सेवेंटी सेवन नेशंस ने ये डिसाइड किया कि वो एक new economic international economic order establish करेंगे जो कि उन्हें अपने गुड्स, अपने नेचुरल रिसोर्सेज, अपने रॉ मटेरियल्स पर ज़्यादा कंट्रोल देगा। इन्हीं कंट्रोल के कारण हम कह सकते हैं कि जी सेवेंटी सेवन देशों का ये ऑर्डर एक बेहतर ऑल्टरनेटिव था as compare to World Bank and International Monetary Fund. Fixed exchange rate का ऑपोजिट होता है फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट, जो कि आज के सिस्टम में देखा जाता है। M N Cs, multinational corporations, establish हुए थे नाइनटीन ट्वेंटीज़ में because of high import tariff. M N Cs के बारे में आप लोग इकोनॉमिक्स के ग्लोबलाइजेशन चैप्टर में काफ़ी डिटेल में पढ़ते हैं। इसी के साथ ये चैप्टर खत्म हुआ। हम लोग नेक्स्ट चैप्टर के साथ नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलते हैं। Thank you.